एनटीए की तरफ से बहुत बड़ी अपडेट आ रही है। एनटीए ने अभी अभी पब्लिक नोटिस जारी किया है, जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। एनटीए ने UGC NET के जो अक्टूबर 2021 में एग्जाम होने वाले थे उनकी परीक्षा तिथि में बदलाव कर दिया है। तो इस नोटिफिकेशन के माध्यम से हम जानेंगे क्या कारण रहा कि उन्होंने एग्जाम डेट को चेंज किया है और साथ साथ किस डेट को अब एग्जाम होंगे वो भी हम जानेंगे। तो आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। जैसा कि आपको पता है कि UGC NET अब की बार जो है दिसंबर 2020 और जून 2021 की जो साइकिल है, जो हर छह महीने में एग्जाम होते हैं, इन दोनों एग्जाम को मर्ज करके अब अक्टूबर में लेने वाली थी। और एग्जाम डेट जो जारी की थी वो थी 6 अक्टूबर से 11 अक्टूबर 2021, लेकिन अब इसे चेंज कर दिया है। कारण जानते हैं। NTA has come to know from the student community that the October 10 examination date is clashing with some major examination that also has been scheduled for that day. तो आप देख सकते हैं किस लिए चेंज किया गया है। एनटीए को स्टूडेंट्स के माध्यम से पता चला है कि अक्टूबर 10 को बहुत सारे और भी एग्जाम हो रहे हैं, जिसकी वजह से अब एनटीए ने यह डिसीजन लिया है कि UGC NET का एग्जाम की परीक्षा तिथि में बदलाव कर दिया जाए। और अब कब करेंगे, तो अब एग्जाम कब होंगे आप देख सकते हैं, ओल्ड डेज एंड डेट्स और न्यू डेट्स। तो पहले एग्जाम होने थे 6 से 11 अक्टूबर, अब होंगे 6 से 8 और उसके बाद होंगे 17 से 19 अक्टूबर। तो बीच में गैप दे दिया है क्योंकि 10 अक्टूबर बीच में जो पड़ रही थी उसमें बहुत सारे और भी एग्जाम हो रहे हैं, तो 2-3 या 4 दिन का गैप दे दिया है। The detail date sheet will be given subsequently. जो डिटेल में डेट शीट आएगी वो आपको बाद में बता दी जाएगी। इसके लिए आपको ऑफिशियल वेबसाइट के साथ जुड़े रहना है और साथ साथ हेल्प डेस्क के नंबर भी दिए गए हैं। अगर आपको कोई क्वेरी है इस नोटिफिकेशन से या UGC NET से संबंधित तो आप हेल्प डेस्क पे मदद ले सकते हैं। साथ साथ ईमेल आईडी भी दी गई है। तो ये थी अपडेट UGC NET की तरफ से। अगर आप इसी तरह की लेटेस्ट और अपडेटेड न्यूज़ हमारे चैनल पर पाना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें।